दोस्तों, ये वाला वीडियो जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि मेरा चैनल जो है ये इंपॉर्टेंट चैनल ही है। तो आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है, बिना सब्सक्राइब बटन प्रेस किए हुए वीडियोस देख रहे हो और चले जा रहे हो, तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, इस तरीके का लोन की प्रॉब्लम के रिगार्डिंग मैं वीडियोस हर रोज़ डालता हूँ, दो तीन वीडियोस हर रोज़ डालता हूँ। तो आप लोगों का जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन आप लोगों को मिलेगा इस चैनल पर। तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करिए, बेल आइकन को साथ में प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल जाए आप लोगों को। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के साथ कुछ ऐसा बात बताने वाला हूँ, कुछ ऐसा चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ जो कि बहुत सारे लोगों के साथ हुआ है। क्या है वो? टाइटल और थंबनेल में आप लोगों को पता चल गया कि पेमेंट करने के बाद भी जो है आप लोगों का अकाउंट जो है क्लोज नहीं हो रहा है। तो ये जो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम अभी के टाइम में आ रहा है, चाहे कोई भी एनबीएफसी हो, आप लोगों का कहीं से भी लोन लिए हो, kreditbee हो, किस्त हो, रफीलो हो, dhani हो, बहुत सारा ऐसा एप्लीकेशन है। अगर आप लोग पेमेंट कर रहे हो तो आप लोगों का अकाउंट जो है वो क्लोज नहीं हो रहा है। अभी के टाइम में जो ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहा है बहुत सारे लोगों के साथ, जो कि बातचीत हुआ और उन्होंने स्क्रीनशॉट्स वगैरह बहुत सारा कुछ भेजा कि देखिए मैंने पेमेंट कर दिया, फिर भी जो है इन्होंने मेरा अकाउंट जो है क्लोज नहीं किया। तो दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और है मैं बता देना चाहता हूँ, सेटलमेंट का बात। कोई कंपनी मानो कि आपने बहुत दिनों से आपने पेमेंट नहीं किया, एक साल के ऊपर जो है कि आपका ओवरड्यू हो गया है, और क्या है कि आपको कंपनीज फ़ोन करके आपको ऑफर दे रहा है कि आपको जितना अमाउंट है उससे कम जो है सेटलमेंट कर सेटलमेंट सेटलमेंट कर लूँगा, तो आप इस अमाउंट को जो है पेमेंट कर दो तो आपका अकाउंट जो है क्लोज हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है कि बहुत सारे लोगों के मन में आता है कि चलो कोई बात नहीं, पचास हज़ार का लोन दस हज़ार में सेटलमेंट हो जाता है या फिर बीस हज़ार में सेटलमेंट हो जाता है, तो अच्छा ही है, क्लोज हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों ने पेमेंट भी कर दिया, सेटलमेंट के का मतलब सुनने के बाद पेमेंट भी कर देते हैं। उसके बाद क्या होता है, वो अकाउंट क्लोज ही नहीं होता है। तो दोस्तों, ये जो है नया ट्रिक ये लोग अपना रहे सेटलमेंट के नाम पे आप लोगों से पैसा वसूल करना। आप लोगों को ये ध्यान में रखना है, अगर कोई भी सेटलमेंट करने का ऑफर दे तो आप लोगों को सीधा बोलना है कि आप एक मेल करो मेरे नाम, मेरे मेल आईडी पे। उस मेल आईडी पे आपको ये लिखना है कि सेटलमेंट का ऑफर मैं दे रहा हूँ, चलो कोई बात नहीं। उसके बाद आपको सेटलमेंट का ऑफर देने के बाद आपको जो है एनओसी जो है वो पहले आपको प्रोवाइड करना होगा। मैं पेमेंट इंस्टेंटली आपको करूँगा, उसके बाद जो है आपको एक एनओसी जो है वो प्रोवाइड करना होगा। बिना एनओसी के आपको कोई भी पेमेंट नहीं करना है। अगर आप लोग पेमेंट कर देते हो तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं ये लोग, पैसा वसूल करने के लिए फिर से आपको धमकी देना चालू कर देगा, आपको बोलेगा कि पेमेंट करना है आपको, आपका पेमेंट जो है वो बाकी है। तो ये चीज़ जो है अभी के टाइम में हो रहा है बहुत ज़्यादा। और भी एक चीज़ें हैं कि आपके घर पे अगर कोई एजेंट चला जाता है तो आप उसके हाथ में पैसा दे देते हो। बहुत सारे टाइम में क्या होता है कि पेमेंट पहुंचता ही नहीं है कंपनी के पास, आपका ओवरड्यू ओवरड्यू ही रह जाता है। तो ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है। अगर कोई भी एजेंट घर पे आ जाता है और आपको बोलता है कि आपको पेमेंट करना है, तो आप अगर पेमेंट करते भी हो तो सबसे ध्यान में रखना है सबसे पहले कि आपको जो है जिसको पेमेंट कर रहे हो उसका रिसिप्ट कॉपी आपको मिलना चाहिए। हैंड टू हैंड कैश दे रहे हो, आपको रिसिप्ट कॉपी जो है वो मिलना चाहिए, तभी जो है आप किसी एजेंट को पैसा दे सकते हो। अगर बोले कि मेरे पास रिसिप्ट कॉपी नहीं है, मैं ऑनलाइन ट्रांसफर मतलब ऑनलाइन जो है काम करवा दूंगा, तो आपको बिल्कुल भी करना नहीं है, क्योंकि ये फ्रॉड हो रहा है अभी के टाइम में। और चीज़ क्या है, जो अकाउंट क्लोज नहीं हो रहा है उसका बाद अगर पेमेंट भी कर देते हो और अकाउंट क्लोज नहीं होता है तो आपको वहाँ पे मेल करना है कंपनी को कंपनी को मेल करके बताना है, स्क्रीनशॉट्स वगैरह प्रोवाइड करना है कि इस तरीके का टाइम में मैंने इतना पेमेंट कर दिया था, अभी तक अकाउंट क्लोज नहीं हुआ है, तो प्लीज़ इसके ऊपर जो है ध्यान दीजिए और मेरा अकाउंट जो है क्लोज कर दीजिए। मेल करना है आपको, मेल का रिप्लाई देखना है क्या आ रहा है। अगर फिर भी कुछ नहीं करता है तो आप सीधा जो आरबीआई में कंप्लेंट कर सकते हो, क्योंकि आरबीआई में आपको पता है कि आरबीआई से लाइसेंस्ड है। अगर कोई भी गलत करता है ये, तो आप आरबीआई में बेफिक्र होकर आप लोग वहाँ पे कंप्लेंट कर सकते हो। ये सब चीज़ें जो कि अभी के टाइम में हो रहा है, इसीलिए मैंने आप सबसे बोला कि ये वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि पैसा अगर आप लोग पेमेंट कर रहे हो तो आप लोगों को थोड़ा सा कुछ चीज़ों का जो है सावधानी बरतना ज़रूरी है। अगर थोड़ा सा भी इधर उधर आप लोग कर देते हो तो आपका पूरा पैसा चला जाएगा, चाहे वो एनबीएफसी ही हो जाए क्यों। फ्रॉड लोन एप्लीकेशन का बात अलग ही है, उनका पेमेंट करना ही नहीं है। एनबीएफसी का क्या है, अभी के टाइम में कुछ ऐसा चीज़ें कर रहे हैं कुछ लोग, क्योंकि सबको पता है कि भाई हम एनबीएफसी है, कुछ इस तरीके से जो है आप लोगों को ऑफर देंगे और आप लोग क्या है पेमेंट करने के लिए राजी हो जाओगे तो पेमेंट कर देंगे, तो क्या होगा, बोलेगा कि नहीं आपके साथ इस तरीके का बात हुआ नहीं, आपको जो है सेटलमेंट का कोई ऑफर नहीं दिया हम लोगों ने, तो वो लोग टोटली डिनाई कर देगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एक एनओसी लेटर पहले से ही ले लेना है कि आपको बोलना है कि आपको अगर पेमेंट लेना है, सेटलमेंट करना है, तो सबसे पहले आप मुझे एनओसी लेटर दो, उसके बाद मैं पेमेंट कर देता हूँ। एनओसी नहीं दोगे तो मैं आपको सेटलमेंट का कोई भी एक फुटी कौड़ी देने वाला नहीं हूँ, आपको जो करना है कर लो, सिर्फ यही बात बोलना है। देखना एनओसी लेटर अगर उसको सेटलमेंट में इंटरेस्टेड, अगर वो सेटलमेंट सच में करा रहे हैं तो आपको एनओसी लेटर दे देगा, पहले ही देगा। दोस्तों I hope कि आप लोगों को ये वीडियो जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हुआ होगा। इस वीडियो के थ्रू अगर कुछ भी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को सही लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूले। तब तक के लिए चलिए टाटा बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।